पाबेलपुर गांव में चिंकी और बबली अपनी माँ के साथ रहते थे। बच्चों, आज मैं मौसी के घर जा रही हूँ। मौसी की तबीयत ठीक नहीं है। माँ, हम भी साथ चलेंगे। मैं भी यही चाहती थी कि तुम दोनों को साथ ले चलूं, लेकिन अभी एक महामारी फैली हुई है, इसलिए बच्चों का बाहर घूमना सुरक्षित नहीं। माँ, तो क्या हम घर पर अकेले रहेंगे? हाँ बेटी, कुछ दिनों की बात है, मैं जल्द से जल्द वापस आ जाऊंगी। चिंकी और बबली की माँ उन्हें एक शहद की शीशी देती है। यह लो, जादुई शहद। जादुई शहद? ये हमारे किस काम आएगा माँ? ये मुसीबत में तुम्हारे काम आ सकता है। इस शहद को अगर कोई जरा सा भी चाट ले तो वह अपना अतीत भूल जाएगा। मतलब वो अपनी याददाश्त खो देगा? हाँ, वह भूल जाएगा कि वह कौन है, कहाँ से आया है। तुम लोग इस शहद को मत चाट लेना, वरना मुझे ही भूल जाओगे। इसे केवल मुसीबत के समय इस्तेमाल करना। अच्छा, अब मैं चलती हूँ। Bye bye. Bye bye माँ, जल्दी लौट आना।
bye bye माँ, जल्दी लौट आना। हाँ।
माँ चली गई और चिंकी बबली घर में अकेले रह गए। आज घर पर कोई नहीं है। कितनी भी देर टीवी देख सकती हूँ या सो सकती हूँ या ढेर सारा जैम खा सकती हूँ। हाँ, और मैं अपना मनपसंद खाना बना सकती हूँ, अपने मनपसंद कपड़े पहन सकती हूँ और फोन पर खूब देर तक अपनी फ्रेंड से बात कर सकती हूँ। गांव में रवि और नाजिम नाम के दो चोर रहते थे। उनकी गांव के हर घर पर नजर रहती थी। आज उन्होंने सुनीता को बड़ा सा बैग ले जाते देखा तो समझ गए कि वह कुछ दिनों के लिए घर से कहीं बाहर जा रही है।
नाजिम, आज बहुत बढ़िया मौका है। सुनीता कई दिनों के लिए घर से बाहर गई हुई है।
हाँ, लेकिन उसके दोनों बच्चे पिंकी और बबली तो घर पर होंगे।
अरे तुम उन बच्चों से क्यों डरते हो? उनकी बस की बात नहीं कि हमें चोरी करने से रोक लें। कोई मीठी गोली खिला देंगे और मीठी नींद सुला देंगे। <laughs>
ठीक कहा। फिर सुनीता के सारे गहने, जेवर, फ्रिज, टीवी सब हमारा होगा। <laughs>
रात को 12 बजे रवि और नाजिम घर के पास पहुंचे। दोनों खपरेल पर चढ़ गए।
रवि एक खपरेल हटाकर घर के अंदर झांकता है। चिंकी और बबली सो रहे थे।
बहुत बढ़िया, इन्हें तो मीठी गोली खिलाने की जरूरत ही नहीं, ये दोनों तो पहले ही सो रहे हैं। चलो नाजिम, खपरेल हटाने में मेरी मदद करो ताकि हम दोनों अंदर घुस पाएं।
खपरेल की खटपट सुनकर चिंकी और बबली की आंख खुल गई। लगता है कोई भूत आ गया, अब हम क्या करेंगे? माँ ने बताया था कि भूत असलियत में नहीं होते, जरूर कोई चोर होगा। मुझे तो बहुत डर लग रहा है, अब हमें क्या करना चाहिए? डरो मत, जादुई शहद है ना। चिंकी फ्रिज में से दो पेस्ट्री निकाल कर लाती है और उन पर थोड़ा सा जादुई शहद टपका देती है। फिर चिंकी और बबली पेड़ के नीचे छिप जाते हैं। कुछ देर बाद दोनों चोर घर में घुस आए।
यार चोरी बाद में कर लेंगे, पहले मैं ये पेस्ट्री खाऊंगा। कितनी बढ़िया लग रही है, बहुत दिनों से पेस्ट्री भी नहीं खाई है मैंने।
नाजिम जैसे ही पेस्ट्री खाता है उसकी याददाश्त चली जाती है।
मैं कौन हूँ? मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ? तुम कौन हो?
नाजिम, तुम्हें क्या हो गया? यार मैं हूँ रवि, तुम्हारा दोस्त।
कौन रवि?
लगता है इस पेस्ट्री में कुछ मिला हुआ था। अच्छा हुआ मैंने ये पेस्ट्री नहीं खाई। सुनो, तुम नाजिम हो, मैं अभी घर का सारा सामान बटोर कर लाता हूँ। अब तुम यहीं इंतजार करो, ठीक है?
रवि घर का सामान इकट्ठा करने चला गया। अब हम क्या करें? एक चोर ने तो पेस्ट्री खाई ही नहीं, उसके पेट में जादुई शहद कैसे घुसाएं? चिंकी बेड से बाहर आती है और नाजिम के पास जाती है।
मैं कौन हूँ? तुम कौन हो?
तुम एक पुलिस इंस्पेक्टर हो, ये देखो तुम्हारी बंदूक और तुम्हारा डंडा। इस घर में एक चोर आया हुआ है, जल्दी से जाओ और उस चोर को पकड़ लो।
क्या मैं एक पुलिस इंस्पेक्टर हूँ?
हाँ, तुम एक बहादुर पुलिस इंस्पेक्टर हो। नाजिम डंडा लेकर जाता है और रवि के ऊपर डंडे बरसाने शुरू कर देता है। नाजिम ने डंडे मार मार कर रवि को बेहोश कर दिया। बहुत बढ़िया इंस्पेक्टर साहब। चिंकी जादुई शहद की कुछ बूंदें रवि के मुंह में टपका देती है। फिर बबली चुपके से नाजिम के सिर पर भी एक डंडा मार देती है। नाजिम भी बेहोश हो जाता है। सुबह जब रवि और नाजिम को होश आया तो वे दोनों फ्रिज से बंधे हुए थे। पास में सुनीता, पुलिस, चिंकी और बबली मौजूद थे।
शाबाश बच्चों, हमें इन दोनों चोरों की बहुत दिनों से तलाश थी।
पुलिस चोरों को पकड़कर ले जाती है। बहुत बढ़िया बच्चों, तुम दोनों ने जादुई शहद का बखूबी इस्तेमाल किया। <laughs> देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लेकर आई हूँ, पेस्ट्री। नानागंज गांव में प्रेमलता अपनी दो बेटियों मानसी और ज्योति के साथ रहती थी। प्रेमलता मछली बेचने का काम करती थी। मैं मछली बेचने जा रही हूँ, तुम में से कौन मेरे साथ चलेगा? मैं नहीं जा रही, आज मुझे अपनी सहेली के घर जाना है। जिस दिन मछली बेचने जाओ उस दिन कपड़ों से मछली की बदबू आती है, नाक सड़ जाती है मेरी। मैं भी नहीं जा पाऊंगी, मेरे पैरों में मेहंदी लगी हुई है। माँ, इसने जानबूझकर पैरों में मेहंदी लगाई ताकि आपके साथ मछली बेचने ना जाना पड़े। ज्यादा मत बोल, एक थप्पड़ लगाऊंगी तो दांत बाहर आ जाएंगे। अच्छा अच्छा ठीक है, लड़ना बंद करो। मैं अकेली ही जा रही हूँ। लौट कर आऊं तो घर का सारा काम किया हुआ मिलना चाहिए, वरना दोनों की पिटाई करूंगी। प्रेमलता मछली बेचने निकल पड़ी। मछली वाली, मछली ले लो, ताजा विटामिन से भरपूर मछलियां ले लो। प्रेमलता जब रोड पार कर रही थी तो अचानक एक कार प्रेमलता से टकराई। प्रेमलता का एक्सीडेंट हो गया। माँ, ये क्या हो गया? काश मैं आपके साथ मछली बेचने चली गई होती। हमें माफ कर दो माँ। रो मत बेटियों, अब पता नहीं मैं जिंदा रहूं या ना रहूं। तुम दोनों को अपनी जिम्मेदारी खुद ही संभालनी होगी और अपने लिए जीवन साथी भी खुद ही ढूंढना होगा। मैं तुम दोनों को एक एक जादुई मंगलसूत्र देती हूँ। जादुई मंगलसूत्र? जो भी लड़का तुम्हें पसंद आए उससे किसी तरह ये मंगलसूत्र अपने गले में डलवा लेना। फिर वो वैसा ही करेगा जैसा तुम कहोगी, लेकिन इसका गलत इस्तेमाल मत करना। मानसी और ज्योति की माँ दोनों को एक एक मंगलसूत्र देकर मर गई। मानसी और ज्योति जादुई मंगलसूत्र लेकर अपने लिए जीवन साथी की तलाश में निकल पड़ी। ज्योति ने मानसी से कहा, मानसी तुम पूर्व दिशा की ओर जाओ और मैं पश्चिम की ओर जाती हूँ। मैं तुम्हारे साथ साथ नहीं जाना चाहती। कहाँ मैं दूध जैसी गोरी और कहाँ तू कढ़ाई जैसी काली। ठीक है। मानसी पूर्व दिशा में चलती रही। तेज धूप और गर्मी के कारण उसे चक्कर आने लगे।
उसने देखा कि एक लड़का खेत में काम कर रहा है। सुनो, लड़का अपने थैले से पानी की बोतल निकालकर मानसी को देता है। मानसी को वह किसान लड़का पसंद आ जाता है। वह ईमानदारी से लड़के को जादुई मंगलसूत्र के बारे में सब कुछ बता देती है। इस मंगलसूत्र को जब तुम मुझे पहनाओगे तो तुम वैसा ही करोगे जैसा मैं कहूंगी।
इस जादुई मंगलसूत्र की कोई जरूरत नहीं है, हम ऐसे ही विवाह कर लेते हैं।
मानसी उस लड़के के साथ विवाह करके अपने घर लौट आती है। उधर ज्योति पश्चिम दिशा में आगे बढ़ती जा रही थी। उसे कोई लड़का पसंद ही नहीं आ रहा था। सब गरीब लड़के मिल रहे हैं, मुझे तो कोई अमीर लड़का चाहिए। बस एक बार कोई अमीर लड़का मेरे गले में मंगलसूत्र डाल दे, फिर उससे ढेर सारी दौलत मंगवाऊंगी और ढेर सारा काम भी करवाऊंगी। <laughs> रामनगर के एक बहुत बड़े सोना व्यापारी का बेटा बाजार में आया हुआ था। ये तो सोना व्यापारी सेठ हीरालाल का लड़का राहुल लगता है। अगर इससे मेरा विवाह हो जाता है तो मजा ही आ जाएगा। मुझे बस किसी तरह जादुई मंगलसूत्र उससे अपने गले में डलवाना होगा। राहुल जिस रास्ते से घर लौट रहा था, ज्योति उस रास्ते पर बेहोश होकर लेट गई।
ए, उठो, तुम कौन हो और रास्ते में क्यों पड़ी हो?
आज मेरी मृत्यु होने वाली है।
क्या?
हाँ, मुझे एक श्राप प्राप्त है जिसके तहत आज मेरी मृत्यु होनी है। मेरी जान बचाने का केवल एक ही तरीका है।
क्या तरीका है? क्या मैं तुम्हारी कुछ मदद कर सकता हूं?
अगर कोई ऐसा लड़का जिसके दाहिने हाथ में 6 उंगलियां हो मुझे ये मंगलसूत्र पहना दे तो मेरी जान बच सकती है। राहुल के दाहिने हाथ में 6 उंगलियां थी।
इस मंगलसूत्र को तुम्हें पहनाने पर मेरा तुमसे विवाह तो नहीं हो जाएगा?
ऐसा कुछ नहीं होगा, यहाँ पर तो कोई भी नहीं है जो हमें देखे। बस तुम ये मंगलसूत्र मेरे गले में डाल दो और फिर अपने घर चले जाओ। राहुल जैसे ही ज्योति के गले में मंगलसूत्र डालता है, वह ज्योति के वश में हो जाता है। चल गधे, मुझे गोद में ले और मेरे घर तक छोड़कर आ। राहुल ज्योति को गोद में उठाकर उसके घर पहुंच जाता है। सुन, अपने घर जा और ढेर सारा सोना लेकर आ। राहुल अपने घर से ढेर सारा सोना ज्योति को लाकर दे देता है। मुझे भूख लग रही है, अब खाना बना और मेरे कपड़े भी धो। ज्योति राहुल से रोजाना सोना मंगवाती और उससे गुलामों की तरह काम करवाती। ज्योति, तुम ये ठीक नहीं कर रही हो। माँ ने मना किया था ना कि जादुई मंगलसूत्र का गलत इस्तेमाल नहीं करना है। तू चुप कर, तू अपने काम से काम रख। ज्योति ने मानसी की नहीं मानी और राहुल से खूब सोना चांदी और आभूषण मंगवाती रही।
एक दिन राहुल के घर के नौकर ने सारी बातें राहुल के पिता को बताईं।
मालिक, छोटे साहब पता नहीं रोजाना ढेर सारा सोना चांदी कहाँ ले जाते हैं। मुझे तो कोई गड़बड़ लग रही है।
राहुल के पिता ने एक दिन नौकर को राहुल के पीछे लगा दिया। नौकर ने पूरे दिन राहुल की दिनचर्या का अवलोकन किया और सारी बात जाकर राहुल के पिता को बताई।
मालिक, छोटे साहब के ऊपर किसी लड़की ने काला जादू कर दिया है। वो उस लड़की के इशारों पर काम कर रहे हैं।
व्यापारी ज्योति की शिकायत राजा से कर देता है। ज्योति को काले जादू के आरोप में पकड़ लिया जाता है और जेल में डाल दिया जाता है। काश मैंने अपनी माँ की बात मान ली होती, या मैंने मानसी की बात ही मान ली होती तो मुझे जेल में नहीं सड़ना पड़ता। मुझे माफ कर देना माँ, कोई मुझे यहाँ से बाहर निकालो। कोई मुझे यहाँ से बाहर निकालो। मानसी अपना सब कुछ गिरवी रखकर जुर्माना चुकाती है और ज्योति को जेल से मुक्त कराती है। तो तुमने क्या सबक सीखा ज्योति? किसी भी अच्छी चीज का गलत इस्तेमाल नहीं करना चाहिए।
कमलपुर नाम के एक शहर के पास एक समुंदर था। उस शहर में कुछ मछुआरे रहा करते थे जो मछली पकड़कर उन्हें बेचकर अपना घर चलाया करते थे। उसमें एक शातिर मछुआरा था, ओमकार नाम का। वो इतना चालाक था, सस्ती मछली भी वो महंगे दामों में बेचा करता था। उसी का एक दोस्त था प्रदीप, जो बहुत ही भोला और शांत स्वभाव का था। लोग उसके भोलेपन का फायदा उठाने लगे। एक दिन प्रदीप चाय की दुकान पर खड़ा था
क्यों बे, यहाँ कब तक चाय पिएगा? मछली नहीं पकड़नी?
मछली पकड़नी तो है, लेकिन अच्छी मछलियां गहरे समंदर में जाकर ही मिलती है और वहां भी कुछ मछुआरों का कब्जा है, तो हम कहां जाएं?
अरे तुम तो हमेशा आलस और निठल्लेपन की बातें करते हो। आज चलो मेरे साथ, हम दोनों दोस्त मछलियां पकड़कर घर ले आएंगे।
और दोनों दोस्त मछलियां पकड़ने समुद्र पर जाते हैं। बड़ी बड़ी लहरें चल रही होती है। समुद्र में तूफान आने के संकेत होते हैं। जैसे ही ओमकार और प्रदीप समुद्र के अंदर पहुंचते हैं, वहां उन्हें दो खूंखार मछुआरे मिल जाते हैं।
अरे ये देखो, वहां से दो और मछुआरे आ रहे हैं। लगता है इन्हें भी मछलियां पकड़नी है, इसीलिए ये इतने गहरे समंदर तक आ गए हैं। हमें इन्हें यहाँ से भगाना होगा।
वरना ये दोनों ही हमारी मछलियां ले जाएंगे।
तुमने ठीक कहा, रुको अभी इन्हें मजा चखाते हैं।
प्रदीप और ओमकार ने जैसे ही उन दोनों गुंडे मछुआरों को अपने पास आते हुए देखा, ओमकार समझ गया कि कुछ तो गड़बड़ है।
क्यों, तुम दोनों अगर यहाँ मछली पकड़ने आए हो तो क्या हम समंदर में घास छीलेंगे?
नहीं नहीं भाई, घास क्यों छीलोगे? इतना बड़ा समंदर है, मछलियां ही पकड़ लेना।
बहुत जबान चल रही है तुम्हारी, जानते नहीं हो कौन है हम? ये पूरा समंदर हमारा इलाका है।
ओमकार ने यहाँ चतुराई के साथ जवाब दिया और कहा,
अरे आप दोनों तो गुस्सा हो रहे हैं, ये तो कुछ भी बोलते रहता है। हम जितनी भी मछलियां पकड़ेंगे उसकी आधी हम आपको दे देंगे। इससे आप भी खुश और हम भी खुश। तुम हमें समझदार लगते हो। चलो, तुम्हारी समझदारी के कारण हम तुम्हें अपने साथ रख लेंगे, लेकिन इस लड़के को भगाओ यहां से, वरना इसकी नाव तोड़कर इसे हम समंदर में कहीं का नहीं छोड़ेंगे।
उन मछुआरों की बात सुनकर ओमकार खुश हो गया। उन्होंने ओमकार को मछली पकड़ने की इजाजत दे दी।
चलो जाओ तुम यहां से, वरना तुम्हारी वजह से ये मुझे भी मछली पकड़ने नहीं देंगे। चले जाओ यहां से।
अगर मैं यहां से चला जाऊंगा तो मछली कहां पकड़ूंगा? मेरा परिवार भूखा रह जाएगा।
जाओ किनारे की तरफ जाकर पकड़ो और वहीं रहना।
प्रदीप वहां से मायूस होकर चला जाता है। वहां जाकर उसे कड़ी मेहनत करने के बाद भी 4 मछलियां ही मिलती हैं। उन चारों मछलियों को लेकर वो बाजार में बेचने चला जाता है। वहीं बाजार में वो ओमकार को देखकर दंग रह जाता है। वो देखता है कि ओमकार के पास बहुत सारी मछलियां हैं।
तुमने इतनी सारी मछलियां पकड़ ली, मुझे तो बस 4 ही मिली। आज इसी से गुजारा करना होगा।
खैर, मेरी तो बात ही कुछ और है, मैं तुम्हारी तरह बेवकूफ थोड़ी हूँ।
उस दिन उन चारों मछलियों को बेचकर प्रदीप घर जाकर सो जाता है। अगले दिन फिर प्रदीप अपना जाल लेकर नाव से मछली पकड़ने गहरे पानी में चला जाता है। उस दिन समुद्र में तूफान आया और जोर से बारिश हो रही थी। ज्यादा तूफान और जोखिम की वजह से समुद्र खाली था, लेकिन अपने परिवार को पालने के लिए प्रदीप जोखिम उठा लेता है।
अगर मैंने आज भी मछली नहीं पकड़ी तो गड़बड़ हो जाएगी। कैसे भी करके आज मछलियां पकड़नी है मुझे।
गहरे समुद्र में जाने पर बहुत जोर से तूफान उसकी तरफ आने लगा और देखते ही देखते तूफान ने प्रदीप के नाव को अपनी चपेट में ले लिया।
लगता है मेरी नाव पलट जाएगी। हे भगवान, हे भगवान, आ आ आ आ आ आ।
समुद्र के तूफान खत्म हो जाने के बाद जब प्रदीप की आंखें खुली तो वो दंग रह गया। उसने देखा कि वो किसी अलग ही दुनिया में है। पूरा समुद्र उसे शहद का दिखाई दे रहा है। मोटी मोटी मछलियां समुद्र में तैर रही है।
ये मेरे साथ क्या हो गया? कहीं मैं कोई सपना तो नहीं देख रहा हूं? मेरी नाव कहाँ है?
प्रदीप अपनी नाव के पास जाता है और समुद्र से खूब सारी मोटी और तंदुरुस्त मछलियां पकड़ लेता है।
यहां तो खूब सारी मछलियां हैं और सभी मछलियां बड़ी बड़ी और एकदम तंदुरुस्त। भगवान, तेरा लाख लाख शुक्र है।
प्रदीप सारी मछलियां लेकर बाजार में बेचने जाता है। वहीं उसे ओमकार नजर आता है, जिसकी टोकरी में सिर्फ 4 ही मछलियां होती है और प्रदीप की टोकरी पूरी मछलियों से भरी हुई रहती है।
ताजा ताजा मछलियां, सस्ते में मछलियां।
हाँ हाँ, और ये वाली कितने की दी? और ये कितने की है? अच्छा, कुछ ही मिनट में प्रदीप अपनी सारी मछली बेच देता है। ओमकार को ये बात हजम नहीं होती, लेकिन कुछ दिन ऐसे ही चलता रहता है। प्रदीप हमेशा मीठे समुद्र में जाता है और मछलियां पकड़कर बेचता है। देखते ही देखते कुछ दिन बीत गए। ओमकार ने एक दिन जलन के मारे प्रदीप का समुद्र में पीछा किया। प्रदीप रोज की तरह मीठे समुद्र में जा ही रहा होता है कि तूफान आ गया और ओमकार की आंखें ये देखते ही दंग रह गई। प्रदीप को तूफान में जाता देख ओमकार भी उसी तूफान में चला गया। कुछ ही देर में दोनों मीठे समुद्र में पहुंच गए।
अच्छा, तो ये है तुम्हारे ज्यादा मछली पकड़ने का राज। यहाँ से तुम अमीर हो रहे हो और लोगों को बेवकूफ बना रहे हो।
तुम यहां कैसे? चले जाओ यहां से। इस समंदर को मैंने ढूंढा है। चले जाओ और एक भी मछली छूना मत।
अरे बेवकूफ, तुम मछलियों के पीछे पड़े हो। यहाँ देखो, इतने सारे शहद और मीठे शक्कर के पत्थर पड़े हैं। अगर मैं इन्हें बाजार में बेचूंगा तो माला माल हो जाऊंगा।
क्या मतलब?
जरा ध्यान से देखो, इस जगह तुम्हें जो भी चीज नजर आ रही है, ये सब मछली से ज्यादा महंगे और खूब सारे हैं। अगर मैं इन्हें एक बार में ले जाकर बाजार में बेच दूं, सारी उम्र मुझे कुछ नहीं करना पड़ेगा।
लेकिन तुम लालच कर रहे हो। मछलियों से हमारा व्यापार अच्छा चल जाता है। खामखा हम इतनी लालच क्यों करें?
तुम चुप रहो और अपना काम करो।
प्रदीप की एक ना सुनकर ओमकार शहद और सारी चीजें लूटने लगता है कि उतने में ही वहां बहुत सारी मधुमक्खियां आ जाती है और उसे शहद और मीठे समुद्र को लूटता देख उसे काटने लगती हैं।
अरे बचाओ, अरे बचाओ, हे भगवान, बचाओ बचाओ।
प्रदीप उसी समय अपने आप को छुपा लेता है और ओमकार को देखकर हंसने लगता है।
लो, ये लो लालच का नतीजा।
मिल गया ना प्रसाद तुम्हें, और बनो अमीर। <laughs>
इसी के साथ मीठे समुद्र की मदद से प्रदीप मछलियां बेचकर अमीर हो जाता है। ओमकार को उसकी लालच की सजा मिल गई थी और प्रदीप और उसका परिवार खुशी खुशी रहने लगे।
तालाबपुर गांव में बल्लू और बलराम नाम के दो युवक रहा करते थे। वो दोनों कोई काम धंधा नहीं करते थे, बल्कि वो गांव में चोरियां किया करते थे। उनकी हरकतों की वजह से सारा गांव परेशान था। वो सुबह से लेकर शाम तक कल्लू चाय वाले की दुकान पर बैठा करते और किसी न किसी के घर पर चोरी करने की योजना बनाते। बलराम और बल्लू कल्लू की दुकान पर बैठे हुए चाय पी रहे थे।
क्यों भाई, ऐसी क्या आफत आ गई? अच्छा खासा तो गांव है हमारा। तू समझ नहीं रहा बल्लू, गांव के सभी लोग जान चुके हैं कि हम दोनों चोर हैं, इसीलिए कोई हम दोनों को सम्मान नहीं देता। अरे सम्मान का क्या अचार डालेंगे, हमें तो बस पैसे चाहिए। बेवकूफ कहीं के, मैं तुझे कुछ समझाने की कोशिश कर रहा हूं, लेकिन तेरी खोपड़ी में मेरी बात फिट ही नहीं बैठ रही। बल्लू, गांव के सभी वासी अब हमसे बहुत चौकन्ने हो गए हैं। पिछले एक हफ्ते से हम जिस किसी के भी घर में चोरी करने के लिए घुसते हैं, उस घर का कोई ना कोई सदस्य हमारा स्वागत करने के लिए पहले से ही बैठा होता है। बात तो तुम्हारी बिल्कुल सही है बलराम, लेकिन हम जाएंगे कहाँ? हम दोनों के पास जो कुछ बचे कुचे पैसे थे वो तो समाप्त हो गए।
तभी वहां पर गांव का मुखिया आकर कल्लू से बोला।
अरे कल्लू भाई, कल मेरी बिटिया की शादी है, मैं तुम्हें न्योता देने आया हूं। आखिरकार तुम हमें कई सालों से अपने हाथ की बनी हुई चाय पिला रहे हो।
मुखिया को देखकर बल्लू खुश होते हुए बोला।
ये क्या मुखिया जी, सिर्फ कल्लू भाई को निमंत्रण देंगे, हमें और बलराम को निमंत्रण नहीं देंगे? तुम दोनों तो मेरे घर के आसपास भी मत भटकना। भला ये क्या बात हुई मुखिया जी, हम भी इसी गांव के वासी हैं। तुम दोनों इस गांव के वासी होने के नाम पर कलंक हो। याद रखना, मैंने सिर्फ तुम दोनों की सेवा के लिए ही घर के बाहर लठैत बैठा रखे हैं। अगर तुम दोनों मेरे घर के आसपास भी दिखाई दिए तो मैं तुम्हारी हड्डियां तुड़वा दूंगा।
इतना कहकर मुखिया क्रोधित होकर वहां से चला गया।
ये मुखिया पता नहीं अपने आप को क्या समझने लगा है। सही बोल रहे हो बलराम, ये तो कल्लू भाई के सामने हमारा अपमान करके चला गया। माना कि हम दोनों चोर हैं, मगर हमारा भी कोई सम्मान है। चोर होने के साथ साथ हम इस गांव के वासी भी हैं। अगर ये मुखिया हमें निमंत्रण दे देता तो भला इसका क्या बिगड़ जाता।
कोई बात नहीं बलराम, आज रात हम दोनों इस मुखिया के घर पर ही चोरी करेंगे और इसके उन लठेतों को भी देख लेंगे जो इसने हमारी सेवा के लिए बैठा रखे हैं।
रात के वक्त बल्लू और बलराम मुखिया के घर के पास पहुंचकर चौकन्नी नजरों से इधर-उधर देखने लगे। मुखिया ने अपने घर के बाहर कुछ आदमी बैठा रखे थे जिनके पास लाठियां मौजूद थीं, मगर बल्लू और बलराम छत पर चढ़ने में माहिर थे। कुछ ही पलों में वो दोनों मुखिया के घर की छत पर चढ़ गए।
इसके पास तो बहुत अधिक धन है बल्लू, इन सारे सोने को तो बेचकर हम दोनों बहुत अमीर हो जाएंगे।
मगर बल्लू के दिमाग में कुछ और ही चलने लगा।
बात तो तुम्हारी सही है बलराम, लेकिन सोचो कल मुखिया की बेटी की शादी है। अगर हमने ये सारा सोना चुरा लिया तो उसकी बेटी की शादी रुक जाएगी। ये कैसी बातें करने लगा है तू? अचानक तेरे अंदर अच्छाई कैसे जाग गई? देख, हम दोनों चोर हैं बलराम, लेकिन पापी नहीं। ठीक है ठीक है, लेकिन अब यहां आए हैं तो कुछ तो चुरा कर जाएंगे।
तभी बल्लू की नजर तिजोरी के साइड में रखे एक कड़े पर पड़ी जिसमें हीरे ही हीरे जड़े हुए थे।
खाली हाथ नहीं जाएंगे बलराम, हम दोनों इस हीरे जड़ित कड़े को लेकर जाएंगे। मान गए तुझे मेरे दोस्त।
बल्लू ने जैसे ही कड़ा उठाया तभी घर के अंदर बाहर सायरन की आवाज गूंज उठी।
अजीब बात है बल्लू, हमने जब इस सोने को हाथ लगाया तो सायरन नहीं बजा, मगर जैसे ही इस कड़े को तुमने उठाया सायरन बज उठा। उससे भी ज्यादा अजीब बात यह है बलराम कि आखिर इस कड़े में ऐसी क्या बात है जिसके लिए मुखिया ने इतनी टाइट सिक्योरिटी रखी है। मुझे लगता है कि इसमें जड़े हुए हीरे बहुत ही कीमती होंगे।
तभी बल्लू और बलराम के कानों में बहुत से लोगों की जूते की आवाजें टकराईं।
लगता है वो सब इसी कमरे की ओर आ रहे हैं। अब हम क्या करें? अगर हम दोनों पकड़े गए तो मुखिया हम दोनों को जिंदा नहीं छोड़ेगा। जो भी होगा देख लेंगे। इस कड़े को अपनी जेब में छुपा ले।
तभी वहां पर मुखिया अपनी सिक्योरिटी को लेकर आ गया। वो बल्लू और बलराम को देखते हुए क्रोधित होकर बोला।
देखते क्या हो, पकड़ लो इन दोनों को। वो कड़ा मुझे किसी भी कीमत पर चाहिए।
बल्लू और बलराम भागने में भी माहिर थे। वो दोनों बहुत फुर्ती से वहां से भाग गए, मगर वो दोनों इतने घबराए हुए थे कि वो शहर की ओर नहीं बल्कि जंगल की ओर भागे। भागते भागते वो एक बड़ी सी नदी की तरफ आ गए।
लगता है हम दोनों घबराकर उल्टी दिशा की ओर भाग आए। सही कह रहा है यार, अब क्या करें? लगता है इस बार हम दोनों पक्का पकड़े जाएंगे।
तभी बल्लू और बलराम की नजर मुखिया पर पड़ी, जो बहुत से गार्ड लेकर उनकी ही तरफ आ रहा था।
बल्लू, तुझे तैरना आता है? हाँ हाँ, मुझे तैरना आता है, लेकिन इतनी बड़ी नदी हम कैसे पार करेंगे? जो भी होगा देख लेंगे, फिलहाल तो अपनी जान बचाओ।
बल्लू और बलराम दोनों नदी में कूद गए, मगर नदी इतनी बड़ी थी कि वो दोनों तैरते तैरते थक गए, मगर नदी का किनारा आने का नाम ही नहीं ले रहा था। तभी एक बहुत बड़ा मगरमच्छ उन दोनों के सामने आ गया।
हमारे साथ तो वही हो गया बलराम कि आसमान से गिरे और खजूर पर अटके। ये मगरमच्छ हमें नहीं छोड़ेगा। हिम्मत मत हार बल्लू, हमने बड़ी बड़ी मुसीबत का सामना मिलकर किया है। इस मगरमच्छ की क्या औकात है? पागल हो गया है क्या? इंसानों की बात अलग है, मगरमच्छ की बात अलग है। तुझे लगता है तू इस मगरमच्छ के एक दांत को भी तोड़ पाएगा? अरे ये हमें जिंदा चबा जाएगा। हम दोनों बीच नदी में फंसे हुए हैं, कुछ सोच। सब तेरी वजह से हुआ है बल्लू। अच्छे खासे हम दोनों उन आभूषणों को उठाकर फरार हो जाते और उन्हें बेच देते, लेकिन नहीं, तुम्हारे अंदर तो राजा हरिश्चंद्र सवार हो गए थे। अचानक तुम्हारे मन में गांव के प्रति और मुखिया की बेटी के प्रति इतना प्रेम बढ़ गया कि तुम्हें उनकी चिंता होने लगी। अब भुगतो। मुझे क्या पता था कि उस कड़े को उठाना हमारे लिए इतनी बड़ी मुसीबत का कारण बन जाएगा।
तभी उस मगरमच्छ ने बलराम के ऊपर हमला बोल दिया। बलराम मगरमच्छ से बचने के लिए पानी के अंदर तेजी से तैरने लगा, लेकिन मगरमच्छ का एक पंजा बलराम के माथे पर लग चुका था। बलराम बेहोश होकर पानी की गहराइयों में चला गया। इधर बल्लू बलराम को पानी में तलाश कर रहा था कि तभी उसे मगरमच्छों का पूरा झुंड दिखाई दिया। बल्लू अपनी जान बचाने के लिए तेजी से नदी के किनारे पर जाने के लिए तैरने लगा। कुछ ही देर में बल्लू नदी के किनारे पर आंसू लिए खड़ा हुआ था।
हम दोनों बिछड़ नहीं सकते दोस्त, मैं तुझे इस पानी में जरूर तलाश करूंगा, तुझे कुछ नहीं हो सकता।
इधर बलराम को पानी के अंदर अचानक होश आ गया, मगर आसपास का मंजर देखकर उसकी हैरत की इंतहा नहीं रही। वो एक पानी के गांव में था, जहां बहुत से लोग उसे हैरत भरी नजरों से देख रहे थे।
तुम्हारे सर पर अभी अभी पट्टी बंधी है, तुम्हारे ऊपर मगरमच्छ ने हमला किया था। अच्छा हुआ कि मेरी नजर तुम पर पड़ गई, नहीं तो मगरमच्छ के हमले से बहुत कम ही लोग बच पाते हैं। लेकिन ये कौन सी जगह है और तुम सब सांस कैसे ले रहे हो? सांस तो तुम भी ले रहे हो बेटा। <laughs> अरे हाँ, इस बात पर तो मैंने गौर ही नहीं किया। मैं पानी के अंदर सांस कैसे ले सकता हूं? ये सब क्या हो रहा है? कौन हो तुम लोग?
बलराम गांव को आंखें फाड़ फाड़ कर देखने लगा। बलराम ने देखा कि उस गांव में सुख सुविधा की हर चीज मौजूद थी। उस गांव में खेती भी थी, स्कूल भी थे, अच्छे अच्छे मकान भी बने हुए थे।
मुझे पता है कि तुम्हें अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हो रहा, पर यकीन मानो, जब मैंने भी पहली बार इस दृश्य को देखा था तो मुझे भी अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हुआ था। मैं आपकी बात का मतलब नहीं समझा। अगर तुम्हें मेरी बात का मतलब समझना है तो तुम्हें मेरे साथ चलना होगा, इस गांव के मुखिया के घर पर।
बलराम उस बूढ़े के साथ उस पानी के गांव में मुखिया के घर के अंदर चला गया। बलराम ने देखा कि मुखिया की बहुत बड़ी हवेली बनी हुई थी और मुखिया एक कुर्सी पर चिंतित अवस्था में बैठा हुआ था।
अरे, तुम तो पृथ्वी के वासी लगते हो। आपने बिल्कुल सही कहा। किसी जमाने में हम भी पृथ्वी पर ही रहा करते थे, लेकिन भाग्य को कुछ और ही मंजूर था। यही बात तो मेरी समझ में नहीं आ रही मुखिया जी, कि ये सब कुछ कैसे संभव हो सकता है। पानी में इंसान कुछ मिनट से ज्यादा सांस नहीं ले सकता, लेकिन आप सब तो यहां पर ऐसे रह रहे हैं जैसे कि आपको पानी से कोई फर्क ही नहीं पड़ता, और मैं भी यहां पर सांस ले पा रहा हूं। कृपया करके इस रहस्य से पर्दा हटाइए। दरअसल तुम जितने भी लोगों को देख रहे हो वो सब किसी जमाने में जिंदा थे। इनमें से अब कोई भी जिंदा नहीं है। हम सब शापित हैं।
मुखिया की बात सुनकर बलराम फटी फटी आंखों से मुखिया को देखते हुए बोला।
तो क्या मैं भी शापित हो गया हूं? नहीं, तुम शापित नहीं हुए। तुम तो जरूर बहुत ही दयालु भाव के व्यक्ति हो, वरना तुम इस शापित गांव में नहीं आ पाते। इस गांव को सिर्फ वही देख सकता है जिसका मन इस पानी की तरह साफ हो। शायद आपको किसी ने गलत जानकारी दी है मुखिया जी, मैं तो एक चोर हूं। चोरी तुम शायद मजबूरी में करते होगे, पर तुम्हारा मन अभी भी साफ है। हम सारे गांववासी पिछले 50 सालों से उस व्यक्ति का इंतजार कर रहे हैं जो हमें इस शाप से मुक्ति दिला सके। मगर इन 50 सालों में बहुत से लोग आए और हमें शाप से मुक्त करने की बात बोलकर वापस चले गए और दोबारा कभी लौट कर नहीं आए।
बलराम को उस मुखिया पर और गांव वालों पर बहुत ज्यादा तरस आया।
मुझे बताइए मुखिया जी, आप सबको इस शाप से मुक्ति कैसे मिलेगी? मैं आप सबका साथ देने के लिए तैयार हूं। सबसे पहले तुम्हारे लिए यह जानना जरूरी है कि हम सब शापित कैसे हुए। आज से 50 साल पहले यह गांव तालाब के किनारे पर स्थित था और मैं इस गांव का मुखिया था। एक दिन मैं जंगल की तरफ जंगल के रास्ते में भटक गया।
और वहां मुझे एक साधु मिले जिनके शरीर से खून निकल रहा था। दरअसल उनकी बाह में एक तीर घुसा हुआ था और साधु के हाथ में हीरा जड़ा हुआ एक कड़ा था। वो कड़ा बेहद शक्तिशाली था और जादुई भी। उस समय साधु अपनी अंतिम सांसें गिन रहा था। उस साधु ने वो कड़ा मुझे दे दिया और साथ ही साथ मुझे निर्देश भी दिया कि ये कड़ा जिस किसी भी व्यक्ति के पास रहेगा उस व्यक्ति के पास धन की कोई कमी नहीं होगी। मगर याद रखना, अगर किसी गलत मनुष्य ने तुमसे ये कड़ा चुरा लिया तो तुम और तुम्हारा गांव शापित हो जाएगा और तुम्हारा पूरा गांव तालाब में डूबकर मर जाएगा। लेकिन तुम सब मर के भी मरोगे नहीं और पानी के अंदर ही जीवित रहोगे और तालाब के पानी से बाहर कभी नहीं जा पाओगे।
मुखिया की बात सुनकर बलराम गहरी सोच में पड़ गया। बलराम ने अपने साथ घटी घटना मुखिया को बता दी कि किस तरह से वो उस गांव के मुखिया की तिजोरी से ठीक वैसा ही हीरा जड़ित कड़ा चुराकर भागे थे जिस कड़े की वो बात कर रहा था।
मैं जानता हूं, दरअसल तुम्हारे गांव के मुखिया के पूर्वज डकैती किया करते थे। वो लोगों को जान से मारकर उनका धन छीन लिया करते थे। और एक दिन इस मुखिया का दादा मेरे घर में घुस आया और उस कड़े को चुरा कर ले गया। अगले ही दिन हमारा पूरा गांव तालाब में डूब गया और तब से हम लोग ऐसे ही इसी तालाब के अंदर रहते हैं। वो कड़ा मेरे दोस्त बल्लू के पास है। बताइए मुझे उस कड़े का क्या करना होगा? कुछ नहीं, तुम्हें सिर्फ उस कड़े को अपने गांव के मुखिया के सामने तोड़ना है और कड़ा तोड़ते ही हम सब शाप से मुक्त हो जाएंगे। लेकिन मेरा दोस्त बल्लू पता नहीं कहां होगा।
तालाब का मुखिया रहस्यमयी तरह से मुस्कुराता हुआ बोला।
तुम्हारा दोस्त तालाब के उस पार किनारे पर बैठा हुआ रो रहा है। हम गांववासी तुम्हें उस तालाब के किनारे पहुंचा देंगे।
तालाब के मुखिया ने बलराम को दूसरे छोर के किनारे पर पहुंचा दिया। बलराम ने देखा आंखों में आंसू लिए हुए तालाब को ही देख रहा था। बलराम को देखकर बल्लू प्रसन्न हो गया। बलराम ने एक ही सांस में सारी घटना बल्लू को बता दी।
हमें उनकी मदद करनी चाहिए। सही कहा बल्लू, चलो मुखिया के पास चलते हैं।
इधर मुखिया अपने आदमियों के साथ क्रोधित अवस्था में बैठा हुआ था कि तभी बल्लू और बलराम उसके सामने आ गए।
तुम दोनों ने मेरी नाक में दम कर रखा है। सीधी तरह से वो कड़ा मेरे हवाले कर दो, नहीं तो अंजाम अच्छा नहीं होगा। हम सब कुछ जान गए मुखिया, तुम्हारे धनवान होने का राज भी और तुम्हारे पूर्वज डाकू थे इस बारे में भी। पकड़ लो इन दोनों नमूनों को और मार मार कर हालत खराब कर दो।
तभी बल्लू ने अपनी जेब से वो कड़ा निकालकर जमीन पर बुरी तरह से पटक दिया। कड़ा चकनाचूर हो गया और उसमें जड़ित हीरे गिर पड़े और कुछ ही देर में उस तालाब के सारे वासियों की आत्माएं निकलकर बाहर आ गईं। वो सभी गांववासी शाप से मुक्त हो गए और मुखिया नजरें नीची करके चला गया।